रूस के राष्टपती विलादिमीर पुतिन ने अपने देश के लोगों के काम करने के दोरान भी संतान उत्पत्ती पर दियान देने की अपील किये है। उन्होंने सुझाव दिया है कि काम काजी लोग लंच और कॉफी ब्रेक के समय रॉमैंटिक मुलाकाते करें ताकि देश की जनसंख्या बढ़ सके। एक रिपोर्ट के नुसार पुतिन ने कहा रूसी लोगों का संद्रक्षन हमारी सबसे बड़ी राष्ट्रीय प्रात्मिकता है। रूस का भविश है इस बात पर निरवर करता है कि हमारी जनसंख्या कितनी हो गई। यह राष्ट्रीय महत्व का सवाल है यह सुझाओ ऐसे समयाया है जब रूस में जन दर 1.5 बच्चे प्रति महिला हो गई है जो 2.1 की दर से काफी कम है तो जनसंख्य की स्थिरता के लिए ज़रूरी है इसके अलावा अनुमान है कि 2050 तक रूस की जनसंख्या 144 मिलियन से घट कर लगबग 130 मिलियन हो सकती है मॉस्को में 18-40 साल की महिलाओं को उनकी प्रजिदेंट क्षमता की जांच के लिए मुफ्त स्वास्त्य परिक्षन कराने के लिए प्रवसाहिद किया जा रहा है ताकि वह अपनी प्रजिदेंट सेहत का सही आकलन कर सकें